शरीर को हेल्दी रखने के लिए विटामिन और मिनरल्स जैसे कई पौष्टिक तत्वों की जरूरत होती है। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे सेलेनियम रिच फूड आइटम्स के बारे में। सेहतमंद रहने के लिए खान पीन का विशेष ख्याल रखना बेहद जरूरी होता है। खासतौर से आजकल के अनहेल्दी लाइफस्टाइल में बॉडी में ऑक्सीडेटिव डैमेज का जोखिम भी बढ़ता जा रहा है। ऐसे में सेलेनियम आपके लिए काफी ज्यादा मददगार हो सकता है। ये एक ऐसा मिनरल है जो विटामिन ई के साथ मिलकर सेहत को कई लाभ पहुंचाता है। आइए जान लीजिए कि कैसे ये पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट आपको बड़ी-बड़ी बीमारियों से बचा सकता है। चलिए अब जानते हैं कि शरीर के लिए सेलेनियम की मात्रा कितनी जरूरी होती है। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक उम्र के हिसाब से शरीर को सेलेनियम की जरूरत होती है। एक और पुरुष को जहां 34 यूजी प्रतिदिन सेलेनियम चाहिए होता है, वहीं महिलाओं के लिए यह मात्रा प्रतिदिन के हिसाब से 26 यूजी होता है। 14 साल से ज्यादा उम्र होने पर शरीर को 55 माइक्रो सेलेनियम की जरूरत होती है। वहीं नवजात बच्चों को 20 माइक्रो सेलेनियम हर दिन चाहिए होते हैं। इसके अलावा अन्य लोगों के मुकाबले गर्भवती महिलाओं के लिए भी ये काफी ज्यादा जरूरी होता है। ऐसे में हेल्दी रहने और बीमारियों से बचाव के लिए अपनी डाइट में सेलेनियम रिच फूड आइटम्स को शामिल करना भी बेहद जरूरी है। अब जानते हैं कि शरीर में सेलेनियम की कमी के लिए कौन से फूड आइटम्स को आप शामिल कर सकते हैं। सबसे पहले कॉटेज चीज, ये सेलेनियम का एक अच्छा सोर्स है। 100 ग्राम पनीर में लगभग 20 माइक्रो सेलेनियम होते हैं, जो आपके शरीर में किसी कमी को दूर करने के लिए दिल से संबंधी बीमारियों से बचा सकते हैं। इसके साथ ही चिकन, चिकन सेलेनियम की प्राप्त मात्रा के लिए काफी ज्यादा अच्छा फूड भी माना जाता है, इसलिए चिकन को अपनी डेली रूटीन में जरूर शामिल कीजिए। इसके एक बाउल में 22 माइक्रो सेलेनियम होते हैं। इसके साथ ही अंडा, अंडा खाना काफी लोग नापसंद करते हैं। ऐसे में आपको बता दें कि शरीर में सेलेनियम की कमी को दूर करने के लिए इसका सेवन काफी जरूरी माना जाता है। एक अंडे की बात करें तो इसमें 15 माइक्रो सेलेनियम पाए जाते हैं। इसके साथ ही पालक, पालक जैसे पत्तेदार हरी सब्जी में भी सेलेनियम अच्छी मात्रा में पाई जाती है। 200 ग्राम पालक में 11 माइक्रो सेलेनियम मिलते हैं। ऐसे में इन सभी चीजों को अपनी डाइट में शामिल कर कर आप अपने शरीर से आयोडीन के हेल्दी लेवल को मेंटेन भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे हेल्थ टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।